DHA phase 9 capital smart city के जब सामने लॉन्च होगा तो उसका क्या इम्पैक्ट होगा capital smart city पे, Blue World City पे, फैसल टाउन पे और chakri road और मोटरवे से मुत्तसिल जो भी प्रोजेक्ट्स होंगे उन पे पॉजिटिव इंपैक्ट होगा या नेगेटिव इंपैक्ट होगा, आज की वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे। सबसे पहले कि DHA Phase 9 की लोकेशन क्या होगी। DHA phase 9 capital smart city overseas central Harmony Park block के ऑपोजिट साइड पे होगा, यानी अगर मोटरवे के लेफ्ट साइड देखें तो जिस जगह पे हार्मनी पार्क ओवरसीज सेंट्रल है उसके बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे DHA Phase 9 की लोकेशन होगी। अगर हम लैंड की बात करें तो DHA Phase 9 के पास जो लैंड है वो 20,000 कनाल है इनिशियल फेज में, provided by capital smart city, और इसका जो डिजाइन होगा वो सुरबाना जरोंग से होगा, provided by capital smart city. Number 3 कि इसमें जो डेवलपर होंगे that would be HRL, क्योंकि इससे पहले HRL ने DHA का phase 1, phase 2, phase 2 extension, DHA phase 5 और फेज 6 पे जो काम हुआ है वो HRL ने किया था। तो सेम यही इसी कंपनी को as a developer on board करने के बाद DHA में land provider capital smart city है, फ्यूचर डेवलपमेंट होल्डिंग्स, तो यही इसके डेवलपर होंगे मोटरवे के ऑपोजिट साइड पे। और जो इंटरचेंज यूज होगा DHA का, DHA Phase 9 के मेंबर्स जो इंटरचेंज यूज करेंगे, दो इंटरचेंजेस होंगे। नंबर 1 इंटरचेंज जो capital smart city का है, जो करंट इंटरचेंज है, जहां से अभी भी हम मेंबर्स की यहाँ आमतौर पे कोई भी इंडिविजुअल चाहे तो सोसाइटी से एक पास लेने के बाद आप मोटरवे से उतर के capital smart city की साइट विजिट कर सकते हैं। नंबर 1 इंटरचेंज ये। नंबर 2 इंटरचेंज आगे जाके जहां पे Blue World City का डाउनटाउन है, जहां पे capital smart city overseas east, Harmony Park, overseas central, उससे ऑपोजिट जाके थोड़ा सा आगे एक इंटरचेंज मजीद बनेगा, जिस इंटरचेंज से DHA भी फायदा उठाएगा, capital smart city फायदा उठाएगा और Blue World City भी फायदा उठाएगा। फर्स्ट फेज में जो सबसे बड़े बेनिफिशियरी होंगे इस केस में that would be capital smart city. Second number पे जो सबसे बड़े बेनिफिशियरी होंगे that would be Blue World City, और नंबर 3 फेज में जो सबसे बड़े बेनिफिशियरी होंगे that would be DHA itself, क्योंकि इन तीनों फेज जो सोसाइटीज में जिसका सबसे मेजर स्टेक है that would be capital smart city. Land के मामला में देखा जाए तो मोटरवे के ऑपोजिट साइड पर जो लैंड है, मोस्टली लैंड जो है उसकी जो ओनरशिप है वो चौधरी नदीम इजाज और नईम इजाज के पास है, जो Blue World City के CEO हैं उनके पास जो लैंड है वो जाहिर सी बात है जो Blue World City land provide करेगा DHA को, तो DHA के साथ उनकी जो एडजस्टमेंट होगी उसमें बेनिफिट जो होगा Blue World City को भी पास होगा। तो मोटरवे के ऑपोजिट साइड पे जैसे DHA Phase 9 extend होगा, इनिशियल 20,000 कनाल का प्रोजेक्ट होगा और 20,000 कनाल के बाद जो प्रोजेक्ट मजीद एक्सटेंड होगा तो उसके जो बेनिफिट्स पास होंगे वो Blue World City के पास होंगे। और Blue World City ने इसलिए डाउनटाउन इस्लामाबाद को, जो Blue World City का एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट होगा, मोटरवे से एडजेसेंट एरिया जो बनता है वहां पे ऑलरेडी उसका काफी हद तक डेवलपमेंट का काम भी मुकम्मल कर लिया है। और जब DHA 9 यहाँ पे आएगा, मोस्ट प्रोबेबली आप कह लें कि अगले महीने या उससे अगले महीने साइट पे एडजुटेंट जनरल जो आर्मी के हैं, जो आर्मी वेलफेयर ट्रस्ट को ओवरऑल देखते हैं, और इसके अलावा जो चीफ चेयरमैन हैं capital smart city के जाहिद साहब, ये विजिट करेंगे। अगर आप साइट विजिट करें रिसेंटली तो ओवरसीज प्राइम 1 सेक्टर H में एक हेलीपैड भी बनाया गया है। उस हेलीपैड को बनाने का मकसद ये है कि जब एडजुटेंट जनरल साइट पर विजिट करेंगे तो वहीं पर उनका हेली लैंड होगा और वहीं से फिर आगे जाहिद साहब के साथ वो DHA Phase 9 का एरियल विजिट करेंगे और पूरी लैंड को विजिट करने के बाद उसके बाद उसका जो फाइनल प्लान है और जो लॉन्चिंग है वो सितंबर या अक्टूबर में एक्सपेक्ट की जा सकती है 2023 में। तो ये ओवरऑल अपडेट थी DHA Phase 9 की और इसका क्या इंपैक्ट होगा capital smart city और Blue World City पे, ये उस हवाले से मेंबर्स के सवाल का जवाब था जो पूछते हैं कि DHA Phase 9 के आने से Blue World City और capital smart city पे क्या इंपैक्ट आएगा। So viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या Blue World City में बुकिंग वाले कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें www.makaansolutions.com। अगर आपकी वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो देखने के लिए खुदा हाफिज़।